हेलो वाई स्वागते आप सभी का फिर से आज की एक और नई वीडियो के अंदर तो भाई यो आज की वीडियो कुछ इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि भाई एक ही कंपनी के हमारे पास दो टेक्टर है तो भाई यो ये है सवराज का 855 FE 5 star 15 speed के अंदर ये टेक्टर है और ये है आपका 855 FE 4 star reverse VTO old model तो भाई यो आज की वीडियो में दोनो टेक्टरों के बीच में तकड़ा comparison होने वाला है तो दोनो टेक्टरों के बीच में आपको क्या difference मिलता है 2023 के अंदर आपको क्या-क्या changes देखने को मिले है सवराज 855 FE 5 star 15 speed के अंदर तो सभी कुछ आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले है तो भाई वीडियो का इसकी मत करना वीडियो को एंड तेक जरूर देखना और जो भाई चैनल पर है चैनल को subscribe करने ना तो चलो भाई भी इन देरी के उडियो को सुरू करते हैं तो भाई सबसे पहले बात करेंगे नए मोडल से तो नए मोडल में भाई आपको क्या-क्या changes देखने को मिलते हैं तो भाई पूरा का पूरा look wise बात करें तो भाई पूरा का पूरा change हो चुक है तो भाई आप देख सकते हो जो उसका bonnet है वो single bonnet के अंदर ये आपको दे दिया गया है तो front से बात करें front में आपको normal hellos and light और ये कुछ इस तरह की यहाँ पे जाली वगारा और basin देखने को मिल जाती है तो भाई सवराज ने इस बार look के मामले में पूरा ख्याल रख्या है तो जो इसके fender वगरा है वो भी change कर देगे तो भाई ये सामने से आप देख सकते हो थोड़ा गोलाई टाइप में दे दिया गया है अब जीतने भी सवराज ने टेक्टर लोंच किये हैं नए तो सवराज 744 हो गया और भी अधर टेक्टर हैं तो सभी के यही आपको look देखने को मिलेगा तो भाई बोनट वगरा कुछ इस्तरी के आपको देखने को मिल जाते है तो अब बात करते हैं old model की तो भाई ये तो आपने सभी ने देख रखा है तो सवराज ने एक चीज और अलग की है भाई इस बार तो जो old model था उसके अंदर आपको 2 साल की warranty देखने को मिलती थी और जो नया model है 2023 के अंदर आपको 6 साल की warranty देखने को मिल जाएगी तो भाई यो अब बात करने थे हैं इसके engine से तो भाई engine में आपको क्या क्या changes देखने मिलता है मिलता भी है या नहीं भी मिलता है तो भाई दोनो ट्रेक्टरों के अंदर आपको 55 ओस पाउर का engine देखने मिलता है engine capacity आपको 3478 CC मिलती है जो की 2000 rated RPM पर maximum power generate करता है torque की बात करूँ 205 Nm का torque देखने मिलता है भाई दोनो ट्रेक्टरों के अंदर ये same आपको देखने मिल जाएगा तो भाई engine के अंदर आपको दोनो ट्रेक्टरों के बीच में क्या difference मिलता है difference मिलता है आपको बोर के अंदर तो जो old model है तो old model के अंदर आपको 200 Nm का बोर देखने मिलता था इसका नया मोडल के जो टोप मोडल है तो उसके अंदर आपको डबल एक्टिंग पार श्टरिंग भी देखने को मिल जाएगा नया मोडल के अंदर आपको फेंडर भी चेंज देखने को मिलेंगे और साइड इंडिकेटर LED कर दिये गए हैं जो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के आपको LED बल्फ देखने को मिलेगा यह नया मोडल का कुछ इस तरीके का जो इस्टरिंग वील है यह थोड़ा छोटा कर दिया गया है और जो इसका इस्टुमेंट कलेश्टर है वो भी पूरा का पूरा चेंज हो चुका है पूरा गाड़ी जैसा लगा दिया गया है जो इसका होर्स वोगार है उसमें डिजिटल यह रीडिंग करता है जैसे कि आप चाबी गुमावगे तो आपको दिखा देगा A-model में आपको double clutch देखने को मिलता है और जो old model S में dual clutch देखने को मिल जाता है जो भाई यह double clutch है उसमें आपको दोनों ही A की clutch में दोनों clutch देखने को मिलते हैं और जो double clutch है इसके अंदर आपको यह हाथ में आपको जो P2 clutch होता है यह आपको हाथ में दे दिया गया है तो यहां पे आपको इसकी जो description plate है यहां पे आपको नजर आती है अगर गैरों की बात करें दोनों टेक्टरों के अंदर आपको high low medium gear देखने मिलते हैं side shifting गैरों के अंदर तो जो old model है उसको इंदर आपको optional भी देखने मिलता है तो side indicator कुछ इस तरीके के आपको दिखा देता हूँ जलाके तो यह है भाई इसके side indicator इसमें थोड़ा change कर दिये गए है fender वगारा में और यह कुछ इसकी की वगारा आपको नजर आती है भाई भाई देख रहे हो side indicator तो LED कर दिये गए है और fender देखो भाई तो भाई back side से बात करें तो back side से कुछ इस तरीके का आपको नजर आ जाता है नया model तो भाई back से कुछ भी changes आपको देखने को नहीं मिलेंगे तो back में आपको वही आपको double-double distributor देखने मिल जाता है three point link जो top link मिलता है और यहां पे आपको 12 old का circuit भी देखने को मिल जाता है तो पीछे से सब कुछ सेम है तो थोड़ा सा yes में difference नहीं है कुछ भी अगर भाई PTO की बात करें PTO से में आपको 33.8 kilowatt की PTO capacity देखने को मिल जाती है यह आप देख सकते हो यहां पे इसकी PTO वगारा नजर आती है तो भाई बैक में जो change है इसके back में change है इसके lift capacity में तो भाई जो old model है उसमें आपको 1700 किलो की lift capacity देखने को मिल जाती थी और जो new model है उसके इंदर आपको 2000 किलो की lift capacity आपको देखने को मिल जाती है तो भाई 2000 किलो तक weight उठाने की इसकी अक्षमत है तो भाई यह इसकी जो tool box वगरा है यहां पे आपको नजर आते हैं तो भाई सेम है और कुछ भी इसमें change नहीं देखने को मिलेगा आपको पीछे से तो भाई ब्रेक की बात की जाई दोनों टेक्टरों के अंदर आपको oil immerse brakes ही देखने को मिलते हैं old में भी और new में भी यह नए model का आपको bonnet भी खोल के दिखा देता हूं भाई इसके अंदर आपको single cylinder देखने को मिलता है जो इसका bonnet को रोकता है खोलता है तो यह आपको ऐसा मिलता है कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है इसमें cool end वगरा और radiator वगरा इसमें जो lowe का दे दिया गया है और यहाँ पे आपको cool end box देखने को मिलता है और three cylinder जो इसके यहाँ पे आपको देखने को मिलते है तो और इसके अंदर आपको same देखने को मिलतेगा दोनों टेक्टरों के अंदर ही तो भाई यह दोनों टेक्टरों के बीच में यही difference देखने को मिलता है आपको यही change देखने को मिलते है आपको कौन से ट्रेक्टर की लुक पसंद है तो क्या कमी है दोनों ट्रेक्टरों के बीच में बाई कमेंट करके जरूर बता देना आपको ओल्ड मोडल ट्रेक्टर अच्छा लगता है या न्यू मोडल ट्रेक्टर अच्छा लगता है तो बाई कमेंट कर देना जरूर यही थी आज की वीडियो भाई वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को like, share, subscribe जरू को लेना वीडियो देख लिए धन्यवाद, thank you so much